नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि macpod tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, macpod tablet को कैसे लेना चाहिए और macpod tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि macpod tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। मैकपोड एक ब्रांड नेम है। macpod tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सेफपोडोक्सीम होता है। macpod tablet 50 mg, 100 mg व 200 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। macpod tablet एक एंटीबायोटिक दवा है। macpod tablet का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फेफड़ों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खांसी होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर, पेशाब में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक, गले या त्वचा पर इन्फेक्शन होने पर डॉक्टर macpod tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर macpod tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर macpod tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर macpod tablet को लेने की सलाह दे सकता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में macpod tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में macpod tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी होना, त्वचा पर रैशेस होना, पेट में दर्द होना और दस्त होना आदि साइड इफेक्ट्स macpod tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि macpod tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। macpod tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर मैकपोड 200 mg tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से कम उम्र के बच्चों को डॉक्टर macpod tablet को शरीर के वजन के हिसाब से 10 mg पर किलोग्राम और पर डे के हिसाब से डोज को दो समान भागों में डिवाइड करके लेने की सलाह देते हैं। macpod tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको macpod tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। macpod tablet को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने macpod tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक macpod tablet को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और macpod tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। इसलिए आपको macpod tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि macpod tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में macpod tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। macpod tablet वायरल इन्फेक्शन होने पर जैसे जुकाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है। वैसे macpod tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी macpod tablet का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को macpod tablet को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका macpod tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।